संबनिक अखिया खोला, और राजें पिलाईयो धन्दो नीर संबनिक अखिया खोला, और राजें पिलाईयो धन्दो नीर प्यास दसें गलोणाओं मेरा सुखी, दोप मेर बदनुगाओं समसुखी संबनिक अखिया खोला, राजें पिलाईयो धन्दो नीर लेकिन मेरे खाया, सुनी नौई लोग मसरी सिमोनी प्यास अखिया खोलाईयो धन्दो नीर लोग दन्दो नीर लोग मेरे खाया खोलाईयो धन्दो नीर और जब नहीं वोले तो बहीं एक सर्फ पड़ा था, वो सर्फ नाम बताया है बामत सर्फ वोई उठाया और गले में डाल दिया और जब डाल दिया तो वहां से चले आये गलती परीचत की नहीं थी उनके सर्फ कल्यूग सवार था एदर लोमस रिशी के बुत्र स्रंगी रिशी रिशियों के साथ खेल रहे थे किसी ने जाकर के काया है कि तुम्हें आहो तुम्हारे पिता का कोई अपमान करके निकल गया यह जाओ देखो जाकर के तो उशी शमें आज वहां से इस रंगी रिशी चले और जैसे ही चले है सर्फ पड़ा देखा गले में रोने लगे और जब रोने लगे एक जवाब दिया है ओ दन के मत वाले राजा ओ माया मत के दीवाने तुमने अगर मेरे पिता का अपमान किया है तो जा मैं भी तुम्हें सिराप दे रह जाओ आज के साथ में दिन यही तच्छक जीवत हो करके तुम्हें आ करके डसेगा और तुम्हारी म्रत हो जाएगी हाथ में गंगा जलके बूने लिए है और यह सराप दे दिया है मेरे भाईया लोमस्तिशी जगे है तो कहने लगे ऐसा राजा ना हुआ और ना ही हो सकता है बड़ा अच्छा राजा है तुम्हें सराप गलत दे दिया उसकी बुद्धी पे कल्योक सवार था बेटा अगर आगकोई हुद्धी हो तो हुद्धी अपनाओ तो मेरे सोता बंदो हम हम तो मैं का देखाई जायरों का काम कर रहे हो चकी यह पीस रहे अच्छा तो बोले बाबा का गए तो वह चलम भिलम पी रहे हों बैठे तो तुम्हें बताए कि ना जाता है बताए कि अब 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 यह ने करें दोड़ी देर पर अच्छा आ चलो तो फिजाए रहे न अरे काम काउन सही काम है तो तुम तो जानती ना है तुम्हें का पूछे मतला हुसा बोले बाबा जो पाए में मुंदन की माला डाले पो सर किसके लला नारब हाँ जा मने बरियों पूछी ना है पाई कुने कवों अच्छा तो लेकिन कवों पूछी ना है भाई हमने अब फिर का करोगे अब अब तुम आ जानते हो ने सामको जैवात पहले पूछे अच्छा लो ठीक है तो हम तो जाए रहे ठीक है जाओ अब बोले प्रसन कर दियो अच्छा जे बताओ तुमने आज तक वह जब आतना बताई तुम जब अता तुमाने गले में मुन्न की माला पड़ी है जिस सर किसके हैं दिमाह घुमाया बोले बावान हमें ऐसा लगता है कि नारद को चक्र लगव और नारद जाओ जाते वह आगी लगात जाते उनको जे इकाम तो इनकी वाथ है नो इनकी इनो और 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 फिर उनका नाम भी तो नारद था ना और रद यानि कि कोई भी बात के वो रद होने वाली तो मेरे बाईया उशी समय ये सूत जी के ज़ते सोनका दक रिशीं आज कहने लगेश कि बहुत किसको है, तो ज số करते हैं कि ये स्थथ तुम्हारे भले हमारे से हैं तो आमे इत्री बार मर चुके बहुत बेलो कुल और तुम जिंदी बने रहे हैं बहुले बिल्कुल हम तो अमर हैं तुम अमर कैसे हों बहुले मैं सुनाएंगे और कौन सुनाएगा तो जबाब दिया है देखो कथा तो हम सुनाएंगे लेकिन हम कथा सुनाते समयतने बिवोर हो जाते हैं मुझे खुद अपने तनका ख्याल नहीं रहता है बीच बीच में हूकरा भरती रेना तो हम कथा सुनाएंगे बोले बिलकुल क्यों नहीं उसी बन में ले गए प्यारे बहिया और जब बन में ले गए हैं एक आंत में और पहले कथा ऐसे नहीं होती थी के सास्त्री जी बे फलानी सास्त्री दो बजे बैठेंगी पांच बजे उतरेंगी बे सास्त्री बैठेंगे